जो सपने देखते हैं अक्सर उन्हीं के सपने पूरे होते हैं आपके फोजी बनने के सपने को साकार करने के लिए S.S.C. मेकर एक बार फिर मैदान में तोब क्लास अनुभवी सिक्सगों के मार्ग दर्सम में तयार किया गया S.S.C. GD. 4G बैंच जो देता है आपको 100% सेलेक्शन के वारंटी तो देरी किस बात की आज ही जोइन करे S.S.C. GD. 4G बैंच मात्र 250 रूपिय में और करें अपने सलेक्शन को पक्का ओफर सीमित समय के लिए उपलब्द अधिक जानपारी के लिए आप S.S.C.Maker एप डाउनलोड करें और दिये काई नमबर पर कॉल करें नमस्कार दोस्तों मैं अजयस्तिंग आपका स्वागत करता हूँ S.S.C.Maker की सॉलनाइट प्रेटफरम पे कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट लास में दोस्तों हम आप लोगों को बढ़ेंगे पाइप एंड सिस्टर्न यानि की पाइप और टंकी ध्यान दीजिएगा पाइप एंड सिस्टर्न ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट बहुत ही सभी स्टर्न यान में समय लगे ङनि कितना समय लगे universities मिन्ठ एक साथ खोल दिये जाए तो टैंक को बरने में समय लगेगा यानि कितना समय लगेगा ये पूछ रहा है देखिए चलिए दो पाइप ए और भी एक टैंक को क्रमसा 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं यदि दोनों एक साथ खोल दिये जाएं तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा देखिए कोश्चन अभी आप लोगों को हम टाइम और वर्क में क concept यहां पे भी लगेगा ठीक है देखिए दो पाइप है एक है ए दूसरा है भी ए दोस्तों कितने 20 मिनट में और बी दोस्तों 30 मिनट में यह भर सकते हैं तो 20 और 30 का आप क्या करेंगे LCM निकालेंगे देखिएगा आप सब इस्टूडेंट यह method 1 हम आप लोगों को बता र अगर यह बोल रहा है आप से खोंड़ देंगे एक साथ खोल देंगे तो ए दोस्तो तीन लीटर प्रती मिनट भरेगा और बी दोस्तो जो है वो दो लीटर प्रती मिनट भरेगा तो यह मिल के कितना लीटर प्रती मिनट भरेंगे पांच लीटर प्रती मिनट भरेंगे ठीक है तोटल जो टैंक की छमता है वो क्या है 60 लीटर है कितना है 60 लीटर है और एक मिनिट में अगर पांच लीटर भरा जा रहा है तो time क्या लगेगा साफ बड़ा का 5 मतलब 12-25 होता है 12 मिनट आंसर होगा आप लोगों का क्या 12 मिनट यहीं answer होगा बताहिए आप सबको समझ में आया कि नहीं सभी त्स coins को solve किया जाता है बताए एक बार comment करके हैं बहुत अख्षे बहुत अख्षे वेरी गुड सब स्टूडेंट समझ गये हैं चलिए अब आप लोग बताए इसके लिए सौ्ट्रिक क्या लगा सकते हैं वह आप लोगों को बताए हैं सौ्ट्रिक डिरेक्ट अगर आपको LCM ना निकालना हो तो आप क्या कर सकते हैं method 2 apply कर सकते है method 2 हम आप लोगों को क्या बताए थे बताएंगे आप सब स्टूडेंट देखिए method 2 बताए थे A किसी कारे को X दिन में और B किसी कारे को Y दिन में करता है तो दोनों मिल के उस कारे को कितने दिन में करेंगे xy बटा में x plus y तो वही चीज है एक किसी टैंक को 20 मिनट में भर सकता है भी दोस्तों किसी टैंक को 30 मिनट यानि की x और y भी मान सकते हैं भर सकते हैं तो दोनों मिलके उस टैंक को कितने देर में भरेंगे दोनों मिलके उस टैंक को कितने देर में भरेंगे तो method 2 है दोस्तों आप सब स्टूडेंट दोनों मिलके उस tank को xy बटा में x प्लस y मिनट में भरेंगे ये क्या है सौट ट्रिक है x बराबर दोस्तों क्या है 20 और y बराबर क्या है 30 20 और 30 रखेंगे answer आएगा बहुत अक्षे xy बटा में x प्लस y very good सब स्टूडेंट सही है जो ये formula लगा रहे तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आप लोग देखेंगे x की जगा है 20 और y की जगा है 30 तो 20 गुने 30 बटा में 20 प्लस 30 जोड़ेंगे तो क्या होगा 50 हो जाएगा 0 से 0 कंसिल हो जाएगा 5 ओको 20 और 4 ती या 12 answer क्या होगा 12 minute answer क्या होगा 12 minute answer होगा 12 minute answer होगा चलिए बताए समझ में आ गया वरी गूड सभी स्टूडेंट एक डम सही है जितने स्टूडेंट बारा मिनट आंसर दे रहे हैं उमीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गया होंगे कि ऐसे प्रशनों को कैसे स्वल्व किया जाता है ठीक है चलिए नेक्स देखें आगे देखेंगे दूसरा कोश्चन दूसरा कोश्चन देखिएगा दूसरा कोश्चन भी काफी इंपॉर्डेंट है अच्छे से देखेंगे और समझने का आप सब स्टूडेंट प्रयास करेंगे दूसरा कोश्चन देखिए दूसरा कोश्चन है ध्य गंटे में खाली हो जाएगी बात भई है दोनों खाली करने की बात कह रहा है और दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो खाली कितने दिर में हो जागी या आप चाहे तो इसको बेसिक फॉर्मूला मेथड वन से आप इसको कर सकते हैं एक किसी भरी टंकी को 40 घंटे में खाली कर सकता है बी दोस्तों कितने दिर में 60 घंटे में खाली कर सकता है साथ और चालिस का एल्सियम क्या होगा 120 साथ तो होगा नहीं 40 से कटेगा नहीं साथ दूना की 120 120स एक सोबीस होगा ठीक है तो यहां पर देखिए 40 त्याइअ ध्यान दिजेगा 40 त्याइअ 120 ध्यान दिजे मतलब तीन लीटर प्रति घंटा ये भरेगा तो 40 घंटे में पू दुना के 120 भी जो है वो दो लीटर प्रती घंटा भरेगा तो साथ घंटे में 120 लीटर मतलब पूरी टैंक भरेगा यहाँ पर आ गया कह रहा है ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सौरी यह क्या है भरने वाले नहीं है खाली करने वाले हैं माइनस वाले हैं भरने वाले भी उसे 10 वाले लीटे में 30 अभरी करेगा तो 40 गंटा क्या करेगा तो चालीस घंटे में खाली करेगा तो क्या होगा साथ घंटे में पूरी टैंक खाली होगा यह समझ में आगया अगर यह दोनों मिल जाए तो यह चलेगा माइनस थ्री लीटर प्रति घंटा और यह माइनस टू लीटर प्रति घंटा तो मतलब क्या होगा minus 5 L. प्रतिघंटा यहीं क्या होगा 5 L. प्रतिघंटा की दर से यह tank को क्या करेंगे खाली करेंगे यहीं तो जा अगर दोनों दोस्तों यहां क्गर रहें दोनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो भरी tank tank अगर फुल है तो कितने घंटे में झाली होगी टेंक दोस्तों 120 लीटर की है और पाँच लिटर प्रती घंटा के हिसाबसे छाली हो रहा है तो आंसर क्या होगा बताए आप सब सुटेट 5 दुनाके दस और 5 2014 24 गंटा अंसर क्या होगा 24 घंटे थीक है यह 24 गंटे में खाली होंगी आंसर होगा आप लोगों का क्या अंसर आरे 24 आवर वेरी गोड बहुत अक्से एकडम सही जितने स्टूडेंट आंसर देरें तो इसमें भी आप वो बेसिक फॉर्मूला यह तो बेसिक दरीका रहा आप सौट्रिक इसमें भी लगा सकते हैं इसके देखिए तो एकस की जगा पे क्या है एकस बराबर 40 है और वाई बराबर क्या है साथ है तो 40 गुने 60 और बटा में 40 प्लस 60 क्या होगा 100 दो 0 है दो 0 से 2 0 कैंसिल चार्ज हके 24 अंसर क्या होगा 24 घंटे यह अंसर हो जाएगा समझ में आया तो इसमें भी आप क्या कर सकते हैं सौट्रिक लगा सकते हैं इस कोशन के लिए भी ठीक है बताएं एक बार समझ में आया की नहीं चलिए जितने student 24 hour answer दे रहे हैं आप सभी student एक दम सही है समझ में आ गया है अच्छी बात है चलिए हाँ xy बटा में x plus y इसके लिए भी लगा लेंगे आगे चले नेक्स question देखेंगे तीसरा question तीसरा question देखिएगा ये भी काफी important है अच्छे से देखेंगे और समझने का आप सभी student प्रयास करेंगे ठीक है चलिए question है ध्यान दीजिएगा question number 3 की बात करें तो ये most important question है पूछा गया question है question है एक नल खाली टंकी को 12 घंटे में भरता है तथा एक अन नल आधी टंकी को 10 घंटे में खाली करता है यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है तो खाली टंक को आधे भाग को भरने में लगा समय क्या होगा time in work आप लोग पढ़िये तो आप लोगों के लिए pipeline system कुछ भी नहीं है बहुत दीजी है बस इसको आप थोड़ा सा समझेंगे answer दे देंगे चलिए बाते इदर उदर की नहीं करना है question फोकस करने आप लोगों को ठीक है देखिए एक नल खाली टंक को बारा घंटे में भरता है एक अन अधी टंक को बारा दस घंटे में क्या करता है खाली करता है यहां पर आप लोगों को थोड़ा सा समझना है, यहां पर देखना है, चलिए, थोड़ा सा समझा देते हैं, समझ लेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा, आपके लिए यह प्रश्न, देखिए, एक नल, ध्यान दीजिएगा, एक नल, खाली टंकी को 12 घंटे में क्या करता है, एक नल्ढ आधें किगंड़ को दस घंटे में अगर पूरी टंगी यानि कि पूरा तंकी को अगर जो खाली करना हो तो कितना घंट लगेगा अगर आधा 10 गंटा लग रहा है अगर आपको आधा काम कोई भी मतलब ममाने लिज़े तंकी है आधा तंकी पानी निकालने में 10 गंटा लग रहा है तो पूरा टंक निकालने में क्या, 20 गंटा होगा की नहीं? इतना तो आप लोग समstones दार हैं, समझ रहे हैं, हाँ, देखे। तो यह क्या होगा मतलब एक अन्य नल जो दूसरा नल है वो क्या है आधी टंकी को 10 घंटे में खाली करता है मतलब पूरी टंकी को 20 घंटे में खाली करेगा करें यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है तो खाली टंकी के आधे भाग को भरने में लगा समय क्या होग खाली टंकी के आधे वा स्सक्राइब, आधा ही वर्ना हो, probability थो समय क्या लगेगा यह है देखेंगे अधी टंकी को 10 खंटे में मतलब पूरी टंकी को 20 घंटे में खाली करता है ये 20 घंटे में क्या करता है यह माइनस करने वाला है समझीए काफ सब सब क्या निकालेंगे LCM देखिएगा तो 15 देखे 20 तो होगा नहीं क्योंकि 12 से कटेगा 20 से भी कटेगा तो होगा 60 यानि जो टंकी की छमता है ओ साथ लीटर है अगर यह 12 घंटे में भरता है तो यह घंटे में कितना भरेगा 12-25-7 पांच लीटर प्रति घंटा तभी क्या होगा 12 गहंटे में टंकी फूल होगी अब देखिए 20 याई 7 ये 3 लीटर ध्यान दीजिए ये प्लस करेगा ये 3 लीटर प्रति घंटा माइनस करेगा तभी क्या होगा ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट कि ये 20 घंटे में पूरी टंकी खाली करेगा या कह सकते हैं 10 घंटे म 10 घंटे में आधी टंकी खाली करेगा बोल सकते हैं ऐसे अब लोग समझ रहें अब देखिए अगर ये दोनों साथ चले तो रिजल्ट क्या आएगा एक करेगा प्लस 5 एक करेगा माइनस 3 तो क्या होगा 5 में से 3 जा 2 यानि कि प्लस 2 होगा क्या होगा 2 लीटर 2 लीटर प्रत में की है साथ तो आधा बाहर श्चाहें कि अगर साथ लीटर की किए तो आधा क्या होगा ध्यान दीजेगा साथ बटा का 2 ययानि की तिस लीटर यही होगा न है होगा आप देखिए तो आधा भाग भर cultural इतलत आखिए अगर 2 लीटर भरने में कितना समय लगेगा अगर दो ढ़नों नलों को साथ खोला जाये तो दोनों रिकर यह chem लगेगा बतार Today पंद्रा घंटा वेरी गुड बहुत दक्ष एकडम सही हाँ देखिए पूरी टंकी नहीं बोल रहा है यहां कहार है खाली टंकी के आधे भाग को भरने में लगा समय क्या होगा खाली टंकी के आधे भाग को पंद्रा घंटे हाँ दोनों चल रहे हैं एक खाली भी कर रहे है एक भर वी रहा है तो रिजल्टा रहे प्लस टू का अंसर 15 दे रहे हैं आप सब इस stuड़िंट एकban सही यह उमीदकरते हैं समझ चुके हैं, इस question को समझ चुके हैं, आप सभी student, समझ में आ गया है, सर, अच्छा, बहुत एक से, चलिए, तो यह चीज समझ में आ गया है, आधा है, क्योंकि पूरा है 60, तो आधा होगा 30, या आप माल लिजिए, पूरा भरेंगे तो क्या होगा, 30 गंटा लगेगा, तो साधा भरेंगे, तो क्या 15 गंटा आंसर ऐसे भी दे सकते हैं, ठीक है, चले ने, एक स्कुशन के तरफ, अगला question देखेंगे, question number 4, question number 4 देखिएगा, यह question number 4 है, most important है, ध्यान से देखेंगे, अच्छे से देखेंगे, और समझने का आप सब student प्रियास करेंगे, चलिए, इस question को आप लोग देखिएगा, क्योंकि काफी important question है, और एक बार नहीं, बहुत बार ऐसे प्रेशन पूछे जा चुके हैं, ठीक है, और ऐसे प्रेशन हमेशा पूछे जाते हैं, तो अच्छे से देखेंगे, इस question को, question क्या है, most important question है, बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को शमझना है, देखिए, तीन नल करमशा, 60 गंटे, 72 गंटे, 90 गंटे में किसी टंकी को भर सकते हैं, तो बताएए, यद 밖에 तीनो नलो को एक साथ खोल दिया जाए, तो टंकी कितने समय में भर जाएगी, तंकी कितने समय में भर जाएगी, देखिए, तीन लोग ABC किसी काम को इतने 10, 20, 30, ऐसे आता था था ना, हाँ, करते हैं, तो तीनों मिलके कितने दिने में करेंगे, यह वही चीज है, वही आपको क्या है, जो concept आप लोग करेंगे, वही चीज यहाँ पर भी लगाना है, ठीक है, चलिए, देखिए, समझने का पर्यास करेंगे, हम आप लोग को बता रहे हैं, देखिए, तीन नल हैं, पहला, दूसरा, और तीसरा, पहला, 60 गंटे में, दूसरा, 72 गंटे में, तीसरा, 90 गंटे में, क्या है, किसी टंकी को भर सकते हैं, कह रहे हैं, बताईए, यदि तीनो नलो को एक साथ खोल दिया जाए, तो टंकी कितने समय में भरेगी, ज्यादा कुछ नहीं करना है, 60, 72 और 90 का LCM लेंगे, ठीक है, 60, 72, 90, 90 तो LCM होगा नहीं, क्योंकि 60, 72 से नहीं कटेगा, 90 दुना के 180, 60 से कटेगा, 72 से नहीं कटेगा, देखिएगा, 9, 37, 270, यहाँ पे किसी से नहीं कटेगा, 9, 4, 36, 360, हाँ, 360 क्या होगा, LCM होगा, यानि जो टंकी की छमता है, वो 360 लीटर है, अगर ये 60 घंटे में भर रहा है, तो ये घंटे में कितना भरेगा, 66, 36, यानि कि 6 लीटर प्रति घंटा, तभी क्या होगा, 60 60 घंटे में पूरी टंकी भरेगा, देखिएगा, 50 अगे 10 का 0, हासिल 1, 57, 35, 36, समझ में आ रहा है न, यह देखिए, 9, 4, 36, 4 लीटर प्रति घंटा कौन भरेगा, तीसरा भरेगा, तभी क्या होगा, 90 घंटे में पूरी टंक भरेगा, इतना तक्लियर हो गया, अब क्या है र लोग को एक साथ खोल दिया जाए, पहला, दूसरा और तीसरा को अगर एक साथ खोल दिया जाए, तो पहला 6 लीटर प्रति घंटा, दूसरा 5 लीटर प्रति घंटा, तीसरा 4 लीटर प्रति घंटा भर रहे है, तो रिजल्ट के आएगा, 6, 5, 4, 15, 15 लीटर प्रति घंटे की हाँ 15 घंटे प्रती लीटर ये भारेंगे टैंक में पाने ठीक है तो टैंक पूरी कितने लीटर की है 306 की तो पूरा टैंक भरने में जो समय लगेगा हो क्या होगा 360 बटा का 15 तो आप कटाएंगे 15 दुना के 30 और 15 चौको 60 आप लोगों का रहा है दोस्तों बताइए आप सभी का जो मड़क अंसर इरहा है उमीद करते हैं समझ को होंगे एसे प्रशनोग को कैसे solve किया जा रहा है यह जो LCR method है बहुत ही आसान है बहुत ही आसान है आप लोग इससे करेंगे प्रश्णों को बहुत जल्दी जल्दी आंसर देंगे ठीक है हाँ बताए आंसर कितने लोगों का आया एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट करिए तो समझ में आया कि नहीं अगला question देखेंगे question नमबर 5 देखिएगा question नमबर 5 भी बहुत ही important है पूछा गया question है और ऐसे प्रशन हमेशा एक्जाम में आते हैं अच्छे से देखेंगे इस question को question नमबर 5 की बात करें तो यह most important है बहुत ही ध्यान से देखना है आप लोगों को question देखेंगे question है नल एक किसी टैंक को 6 घंटे में भर सकता है जबकि भी भरी टंकी को 8 घंटे में खाली कर सकता है यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में 8 घंटे में क्या कर सकता है खाली कर सकता है और बोल रहा है यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए मतलब एक भरेगा और दूसरा खाली करेगा तो result क्या आएगा result क्या आएगा मतलब कितने समय में टंकी भरेगी यह चीज आप लोगो को बताना है ठीक है देखिए अब हम आप लोगों को बता रहें, दो नल है A और B, A 6 घंटे में भर सकता है, B दोस्तो 8 घंटे में, आठ घंटे में क्या कर सकता है यह? खाली कर सकता है, मैनस, भरने वाले को पलस, खाली करने वाले को मैनस, तो 6 और 8 का LcM, 8 तो होगा नहीं, आठ दूना के 16, छेस नहीं तो आठ गिंटे में खाली रहे हैं तो आठ तरी के 24 यह तीन क्नांटा क्या करेगा माइनस करेगा प्लस माइनस शमज़ें तो अगर दोनों एक साथ करे चले तो यह प्लस चार यह माइनस थी तो रिजल्ट क्या एगा प्लस वन मतलब चार में से तीन जा एक रिजल्ट क्या आएगा एक लीटर प्रती घंटा भरा जाएगा और टंकी अगर कह रहा है पूरी टंकी ध्यान दीजिएगा आप सब इस्टूड़ दो नो नलो को एक साथ खौल दिये जाए तो टंकी कितने घंटे में भर जाएगी तो टोटल जो टंकी की छमता है वो 24 है और एक लीटर प्रती लीटर उसमें पानी जा रहा है तो आंसर आप लोगों का क्या रहा है बताएगे 24 बटा का एक मतलब 24 घंटे आ रहा है आंसर की नहीं बताएगे आप सब इस्टूड़ेट उमीद करते हैं समझ चुके हैं देखिए यहां पे आप लोगों की जो भी क्लास से चल रही है एकदम बेसिक से चल रही है जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर भाई चैप्टर चल रही है और हम उमीद करते हैं आप सब इस्टूड़ेंट इन सभी प्रसनों को बहुत student इस question को देखेंगे और समझने का सभी student प्रयास करेंगे ठीक है question number six question number six देखिएगा most important question है पूछा गया question है question है question है दो नल A और B किसी टंकी को करम सह 10 गंटे और 12 गंटे में भर सकते हैं जब कि एक तीसरा नल C भरी टंकी को 60 गंटे में खाली कर सकता है यदि तीनो नलो को एक साथ खोल दिया जाए तो संपूर टंकी कितने घंटे में भर जाएगी पिछला question अभी आप लोगों ने किया यह वाला ध्यान दीजिएगा आप लोगों ने यह वाला question किया इसके लिए देखिए method one method two ऑगों बता दें याद आगया तो सोचे बता दें चलि देखिए इसमें क्या हो रहा है मतलब उसी टंकी को वाई घंटे में खाली कर सकता है और पूछे दोनों मिलक उस टंकी को कितने घंटे में भर देंगे तो आंसर होगा आप लोगों का xy भटा में x difference y यह हम आप लोगों को बताए है time and work में आप लोगों ने हाँ time and work वाले question में ऐसे प्रेशनों को solve करने के लिए हम आप लोगों को स्वाट्रिक यह बताए थे xy भटा में x difference y तो वही चीज आप यहाँ पे लगा सकते हैं x की जगा पे क्या है x की जगा पे 6 है और y की जगा पे क्या है 8 है तो 6 गुने 8 और भटा में 6 और 8 का अंतर अंतर मतलब 8 में से 6 गटाना 2 तो 2 ती आई 6 और 3 वटे 24 24 घंटे यह वाला भी फॉर्मूला आप लोग अगर इतना नहीं करना है तो आप यह वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं ठीक है यह चीज समझ गए है अच्छी बात है बताए यह चीज समझ गए है clear है copy pen लेके बैठे हुए है आप से इस्टूरेंट अच्छी बात है तब ही आप लो X Y बटा में X difference Y लगाएंगे ठीक है आगे देखिएगा इस question को हम पढ़ दिये है देखे ए और B किसी टंकी को क्रमस 10 और 12 घंटे में भर सकते है जबकि तीसरा जबकि एक तीसरा नलसी भरी टंकी को 60 घंटे में खाली कर सकता है हाँ खाली कर सकता है तो यदि तीनों नलों क को एक साथ खोल दिया जाए तो संपूर टंकी कितने समय में भरेगी देखिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है इसमें क्या है तीन नल है ठीक है तीन नल कौन-कौन A B और C ए दोस्तों 10 घंटे में B 12 घंटे में ध्यान दिजिए आप सब स्पूडेंट वी 12 घंटे में और C साथ घंटे में देखिए कि दो बरने का काम करें ये फाली करने का तो ये प्लस वाला है ये प्लस वाला है और ये माइनस वाला है समझे है त्हां दिजियेगा तो आप 10 12 60 का क्या करेंगे 30 12 60 घंटे में कितना भरेग दर 10 630 स्थे आज यह प्लस करेगा यह 12 घंटे में भर रहा है तो 12, 25, 7 यह 5 लीटर प्रती घंटा प्लस करेगा तभी क्या होगा 5 लीटर प्रती घंटा भरेगा तभी 12 घंटे में 60 लीटर पूरी टंग भरेगी यह देखिए 7 हे कम 60 यह क्या होगा एक लीटर प्रती घंटा खाली करेगा तभी क्या होगा, साथ घंटे में साथ घंटे में पूरी टैंक खाली करेगा, यहां तक समझ गए हैं आप लो, अच्छी बात हैं, चलिए बहुत अच्छे, अगर ये तीनों कह रहे हैं, यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए, तो संपूर टंग की कितने घंटे में बरेगी ये तीज पूछ लाए, तो रिजल्ट क्या आएगा ध्यान दिजेगा, अगर ये A प्लस B प्लस C साथ में चले, तो A दोस्तों प्लस 6 और B ध्यान दिजेगा B प्लस 5 और C माइनस 1, तो 6 पाची गारा गारा में से एक जा 10 क्योंकि C जो है, वो माइनस कर रहा है एक लीटर प्रति घंटा, तो रिजल्ट क्या आ रहा है प्लस 10, यानि 10 लीटर प्रति घंटा टैंक में भरा जाएगा टैंक की जो छमता है, वो क्या है 60 लीटर है, और 10 लीटर प्रति घंटा भरा जा रहा है, तो कितना घंटा लगेगा, 6 घंटा हाँ, 6 घंटे समय लगेंगे आप लोगों का अंसर क्या रहा है, 6 और वो होद अच्छी से वेरी गूड सभी स्टूडिंट सही है उमीद करते हैं, अब आप लोग समझ चुके हैं कि टाइम और वर्क के प्रश्णों को सॉल्व तो करना सीख गए हैं और पाइपन सिस्टम के प्रश्णों को कैसे सॉल्व किया जा रहा है, ये भी जान गए है, ठीक है जैसे ये साब सारी चीज़े सीखेंगे तो आने वाले चैप्टर एक दो दूसरे से क्या होते हैं एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं जो कनेक्ट होते हैं, उनमें बहुत आसान हो जाता है प्रश्णों को सॉल्व करना चले, नेक्स देखें, आगे चलेंगे अगला कोश्ण देखेंगे अगला कोश्ण देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है इस कोश्ण को बहुत इच्छे तरीके से आप लोगों को देखना है क्योंकि ये प्रश्ण एक बार नहीं बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है कोश्ण नमबर सेवन कोश्ण नमबर सेवन देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट कोश्ण है कोश्ण है एक टंकी एक टंकी एक नल द्वारा दस घंटों में भरी जा सकती है हाला कि एक रिशाओ की वज़ा से टंकी भरने में ग्यारा घंटे लगते है टंकी के भर जाने पर नल वंध हो जाती है रिशाओ की वज़ा से टंकी को खाली होने में कितने घंटे लगेंगे रिशाओ समझ रहे हैं रिशाओ को आप समझ सकते हैं कि नीचे मान लेजे तल में कोई छोटा सा छेद है जिससे पानी क्रमसव निकल रहा है तो उसे बोलेंगे रिशाओ यानि कि उससे पानी रिशाओ हो रहा है मतलब निकल रहा है कह रहा है एक टंकी एक नल द्वारा 10 घंटे में भरी जा सकती है कितने घंटे में? 10 घंटे में भरी जा सकती है हाला कि एक रिशाओ की वज़ा से तंकी भरने में 11 घंट लगता है मतलब कुछ पानी निकल रहा है इसलिए समय ज्यादा लग रा है 11 घंटे लग रहा है अब कह одним के भर जाने पर नल वंध हो जाता है कह रहा है रिसाव की वज़ा से तंकी को खाली होने में कितने घंटे लगेंगे सिर्फ रिशाव से बहुत अक्षे अंसर आ रहे हैं आप लोगों का सौटरिक भी लगा सकते हैं बेसिक उंसेट पहले समझिए माल लेंगे A A एक नल है दोस्तों 10 घंटे में भर सकता है और रिशाव की वज़ा से मतलब A भी चल रहा है और प्लस B ये B क्या कर रहा है माइनस कर रहा है ये भी चल रहा है अगर दोनों चले एक खाली करने वाला भी साथ चले तो 11 घंटे लग जा रहे हैं देखिएगा आप सब स्टूडेंट देखिए A B से समझिएगा आसान होगा A दोस्तों 10 घंटे में भर सकता है और जब A प्लस B A प्लस B मतलब क्या ये जो B माइनस करने वाला है मतलब A माइनस B भी बोल सकते हैं ये देखिएगा जब ये चल रहा है A के साथ B भी B रिसाव वाला है ठीक है ये चल रहा है तो कितना घंटा लग जा रहा है 11 घंटा लग जा रहा है तो 10 और 11 का LCM क्या होगा 110 होगा 10 और 11 का LCM क्या होगा 110 होगा मतलब 110 लीटर की टंकी है ये देखिएगा 10 घंटे में भर रहा है तो कितना लीटर प्रति घंटा होगा 10 से भाग करेंगे तो 11 लीटर प्रतियावर 11 लीटर प्रतियावर की रवतार से भर रहा है तभी 10 गंटे में क्या होगा पूरी टैंक बरेगा ये देखिए 11 लीटर प्रति हाँ इससे क्या हो रहा है ध्यान दीजेग आप सब इस्टूडेंट हाँ इसमें क्या हो रहा है ग्यारा घंटा लग रहा है क्या लग रहा है ग्यारा घंटा लग रहा है इसमें थोड़ा सा समझने आप लोग को ग्यारा घंटा लग रहा है तो यह क्या होगा ग्यारा हम 110 यानि कि 10 लीटर प्रति घंटा इससे पानी जा रहा है तो मतलब क्या है यहां पी एक माइनस करने वाला भी है, वो भी है, वो कौन है, रिसाओ है, तो रिसाओ द्वारा जो पानी निकल रहा है, वो कितना निकल रहा है, आप सब इस्टूडेंट देखेंगे, यह 11 लीटर, 11 लीटर प्रति आवर की रफ्तार से भर रहा है, लेकिन जब रिसाओ के सा समचने का प्रयास करेंगे, सीखने का प्रयास करेंगे, तो रिसाओ से पानी कितना बाहर निकल रहा है, रिसाओ, रिसाओ से क्या हो रहा है, 10 लीटर प्रति घंटा, देखेंगे, बिना रिसाओ के 11 लीटर प्रति घंटा जा रहा है, रिसाओ के साथ जा रहा है, तो 10 लीट एक लीटर ध्यान दिजिए आप सभी स्टूडेंट एक लीटर ध्यान दिजिए एक लीटर यहां एक है एक लीटर प्रतियावर पानी निकल रहा है यही तो है तंकी की जो छमता क्या है तंकी की छमता 110 है और एक लीटर प्रति घंटा अगर पानी निकले तो टाइम कितना है बता Listen दुट समझे में हैं इस लिशेशर आपको देखने ग्यारी लीटर प्रतिगंटा से दस लिटर मतलब एक हैक लीटर की औरही है कम ही एक लीटर की कम है क्यों आ prone है क्योंकि इसके साथ बी माइनस जो कर रहा है रिसाव जो माइनस कर रहा है वहीं इसके साथ चल रहा है इसलिए एक लीटर प्रति घंटा रिसाव माइनस कर रहा है तो इसलिए एक लीटर प्रति घंटा अगर जो यह कर रहा है रिसाव से पानी निकल रहा है तो 110 लीटर निकलने में कितना लगेग basic concept, method 2 भी आप इस पे apply कर सकते हैं method 2 देखिए, एक भरने का кiam कर रहा है और दूसरा उसकte साथ जब चल रहा है तो खाली कर रहा है हाँ, ऐसे question आए तो क्या अको टा है, देखिए एक क्या करना है, भरने का काम कर रहा है खाली भी कर रहा है दूसरे step में यह बोल रहा है जब कभी भी आए इस तरह से कि A किसी टैंक को X गंटे में भर सकता है जबकि A और B मिलके A और B मतलब रिशाओ अला जो है मिलके उसी टैंक को Y गंटे में भर सकते हैं तो फिर पूछे कि B उस टैंक को कितने देर में खाली करेगा या भरेगा यह चीज़ों होते है तो उसके लिए आंसर आप देंगे X Y बटा में X difference Y X बराबर क्या है X बराबर 10 है और Y बराबर क्या है 11 है तो 10 गुने 11 और बटा में 10 और 11 कंतर 11 में से 10 जा 1 तो आंसर क्या होगा 110 घंटा 110 बटा एक मतलब 100 हाँ 110 घंटे यह आंसर होगा आप मेथट्टू यानि 100 ट्रिक भी लगा सकते हैं अब समझ में आ गया एक बार बताएं आप सभी सूरींट समझ गया है कि नहीं सबी सूरींट समझ गये हैं चलिए बहुत दक्षे very good चलिए एक और को शन देखें कि कि our next question देखते हैं आठ वा कोच्छन देखिएगा और ओस्वा गुण्छन बहुत ही important है अच्छे से देखेंगे और आप सब स्पूडिन्ट समझने का प्र्यास करेंगी स्कॉष्ण को बहुत ही अच्छे तरीके से देखना थे समझना जाए तो पूरी टंकी कितने मिनट में भर जाएगी क्या कह रहा है दो पाइप किसी टंकी को अलग-अलग 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं दो पाइप हैं फरस्ट और सेकेंड 20 मिनट और 30 मिनट में अलग-अलग भर सकते हैं कितने मिनट 20 मिनट और 30 मिनट में अलग-अलग तोंट को बारी बारी से एक एक मिनट के लिए क्छोला जाए तो पूरी टंकी कितने मिनट में भरेगी बारी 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 काम भी हम आप further को सिम वही चीज करना है इसमें वी यह 20 तो 20 अर 20 कैंक होगा 60 अब तो आप लोग export हो गए होगे LCM निकालना तो 20 तियाई 60 और 30 दुना के 60 मतलब 3 लीटर प्रती मिनट तो 20 मिनट में पूरी टंकी भरेगी 2 लीटर प्रती मिनट तो 30 मिनट में पूरी टंकी भरेगी बारी बारी का मतलब क्या होता है एक पहले मिनट दोस्तो पहला चलेगा तो 3 लीटर भरेगा दूसरे मिनट दोस्तो दूसरा चलेगा तो 2 लीटर भरेगा यानि कि आप इसे जोड़ेंगे 1 प्लस 1 2 घंटा में 3 प्लस 2 5 यानि 2 घंटा में रिजल्ट क्या आएगा 5 लीटर यही तो होगा देखिएगा 2 घंटा में आप से स्टूइट देखेंगे दो घंटा में टंकी क्या भरेगा पांच लीटर क्योंकि पहले मिनट कह रहा है एक एक मिनट के लिए पहला मिनट जब पहला चलेगा तो तीन लीटर भरेगा फिर दूसरा मिनट दूसरा चलेगा तो दो लीटर भरेगा तो तीन और दो मिलके और मिनट एक एक दो, दो मिनट में क्या हुआ, पांच लीटर बड़ा, हम लोगों को भरना कितना है, साथ, तो देखिए, गुने करेंगे इधर 12, इधर भी गुने करेंगे 12, तो 12 दुना के 24, ध्यान दिजेगा, 24 मिनट में क्या होगा, 12 पच्चे 60, पूरी टंकी भरेगा, तो answer क्या होगा 24 मिनट चब मॐस्वीश मिनट होगा answer अब लोगों का answer क्या है सब इस्प्टूड साइब 24 मिनट आ रहा है चलिये एक और question देखते है एक और question देख लेते हैं तो और clear हो जागा एक और question देखी येगा और clear हो जागा अच्छे से देखना इस question को इस question का answer देखते हैं कितने student दे पा रहे हैं question number 9 most important है और most repeated question है question है एक नल किसी हौज को 10 मिनट में भरता है जबकि दूसरा नल उसे 12 मिनट में खाली करता है यदि खाली हौज में दोनों नलों को बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोला जाए तो होज कितने मिनट में भरेगा 10 मिनट में भरता है 12 मिनट में खाली करता है plus और minus वाला है direct answer नहीं दीजिएगा गलत हो जाएगा दोनल है पहला और दूसरा ये plus वाला है ये minus वाला है पहला दोस्तों कितना 10 मिनिट में, दूसरा 12 मिनिट में ये प्लस करता है, ये माइनस करता है 10 और 12 कल्सियम 12, 12, 24, 44, 45, 60 यानि LCM होगा 6 टैंकी की जो छमता है, वो 60 लीटर है अगर ये 10, ध्यान दिजेगा 10 मिनिट में भरता है, तो 1 मिनिट में 10 छके साथ 6 लीटर प्लस करेगा, 12 बच्चे 60, ये 5 लीटर, माइनस करेगा अगर दोनों एक साथ चलेंगे ज्यान दिजेगा यहाँ पर देखिए 2 सेकेट, दोनों एक साथ नहीं करेगा यदि खाली होज में, दोनों नलों को बारी-बारी से बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोला जाता है तो पहला मिनट दोस्तों जब पहला चलेगा तो क्या करेगा? प्लस 6 करेगा, फिर अगला मिनट में दूसरा चलेगा, तो माइनस माच करेगा यही तो करेंगे तो दो मिनट का रिजल्ट क्या आएगा? आंसर आप लोगों का सब का गलत आ रहे अभी हम आपको बता रहे दो मिनट का रिजल्ट क्या आएगा? वन प्लस वन वराबर क्या होगा? टू और सिक्स और माइनस फाइव क्या होगा? प्लस वन यानि कि 2 मिनट का result क्या आया एक लिटर 2 मिनट का result क्या आया एक मिनट अब देखिएगा अब कुछ ही student डाइरेक्ट साथ से गुना कर दी 120 मिनट answer दे दी ये गलत है आप लोगों का answer ठीक है कहां पिगलत है कैसे गलत है हम आप लोगों को बता रहे हाँ थोड़ा सा आप लोगों को समझना है कभी भी ऐसे question आए तो अगर ये 3 लीटर प्लस कर रहा है ये 5 लीटर माइनस कर रहा है तो जो प्लस वाला है आप उसमें से उतना घटा के पहले आप करेंगे कैसे कहने का मतलब है अगर 54 लीटर भरना हो अभी देखिएगा आप लोगों को सिखा रहे हैं देखिएगा अगर गुने हम कर दे 54 गुने 54 इधर भी कर दे गुने 54 क्यों कर रहे हैं अभी हम आप लोगों को बता रहे हैं देखिएगा गुने करेंगे 54 गुने करेंगे 54 दुना के क्या होगा 108, 108 मिनिट में क्या होगा 14 लीटर, धैंदीजी ये बारी-Бारी से है दोनों 1-7 वल नहीं है ये बारी-Бारी से है समझे हे आप लोगों को बारी-Бारी से भर रहे हैं अगर दोनों 1-7 वल होते हैं अभी इस से पहले आप लोगों ने क्या किया यहां किया एक-एक मिनट के लिए बारी-बारी से खोले जाते हैं ठीक है और इसमें क्या था दोनों प्लस करने वाले थे इसमें प्लस माइनस नहीं है लेकिन इसमें क्या है दोनों देखिए बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए एक भरता है और दूसरा खाली करता है जब प्रसना है तो आप लोग समझेगा थोड़ा सा चावन मिन एक सो आज़तों मेरें से जह घटाए 54 आई की बार को आपको साथ मिनट तक यानि की सवरी साथ मिनिट तक आपको नहीं चलाना है आप कंच ये पहले देखिए क्यों कम चला रही हम आप लोगों सिखारे समझेगा चाहर Woah मिनट तक चलेंगे ध्यान दिजिएगा यहां पर देखिएगा सॉरी चोवन लीटर भरेंगे कितने एक सो आठ मिनट में फिर अगला मिनट यानी कि एक सो नौवा मिनट पे कौन आएगा फिर से आपका पहला नल खुलेगा एक सो नौवा मिनट पे कौन खुलेगा पहला और यह भरेगा कितना छे यह भरेगा कितना छे समझिएगा आप सभी सुड़े तो क्या हो जाएगा चौवन प्लस छे चौवन प्लस छे क्या हो जाएग आप ज्यादा पर इस्टूडेंट क्या कर रहे थे इधर भी गुने साथ इधर भी गुने साथ तो आप ये भी सोचिए अगर आप साथ साथ कर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट देखेंगे साथ साथ कर दे रहेंगे तो पानी भर गया खाली हो गया तो एक साथ लीटर से उपर पानी नहां जाएगा कि कमझ रहे हैं दोनों को अगर आप एक साथ गुणा कर दे रहे हैं तो देखिए एक भरने वाला भी है खाली करने वाला भी है तो आपको देखना है हम 54 ध्यान दिजिएगा आप सब इस्टूडेट 54 लीटर भरने में हम लोगों को लगा क्या 109 में 6 प्लस कर देगा 54 यानि टंकी हो गई फूल अब आपको 110 में खाली करने की क्या ज़रूरत है 112 में भरने की क्या ज़रूरत है आपको तो भरना है साथी न समझ रहे है हां 54 से क्यों क्यों गुणा वही चीज बता रहे 54 से क्यों क्यों इसके करीब गए है साथ के हम देते 55 से कर देते तो आप लोग समझ रहे कहा जाता पानी बाहर हो जाता फिर कम करना पड़ता तो बाहर ले जाने की ज़रूरत ही नहीं है हम लोगों से पूछ रहे होज कितने मिनट में भरेगा भरने की बात कर रहे इसलिए आंसर होगा साथ मिनट सॉरी 109 मिनट मतलब सा चलिए इस क्वेश्चन को एक बार और हम आप लोगों को समझाएंगे अगली गलास में ठीक है इस क्वेश्चन को एक बार और हम आप लोगों समझा देंगे वैसे आप लोग समझ चुके होंगे क्योंकि बारी-बारी वाले प्रश्णों को आप लोग सॉल्व करना सीख ग अगर यह तो आपको क्लियर है कि 2 मिनट में एक लीटर भ़रा जा रहा है कितना हां 2 मिनट में एक लीटर भरा जा रहा है ठीक है 2 मिनट में अगर हम गुने कर दे 50, ध्यान दीजिए आप सभी student, इधर भी गुने करेंगे 50, यानि 100 मिनट में क्या होगा, 50 से कम 50, 50 लीटर, फिर देखिएगा 100, फिर अगला मिनट 101 चलेगा, तो क्या होगा, प्लस 6 होगा, यानि क्या हो जाएगा ये, ध्यान दीजिएगा, 56 हो जाएग देखिए आप सभी student, 56 हो गया, फिर इसमें से 5 माइनस हो जाएगा, फिर इसमें से 5 माइनस हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, 51 हो जाएगा, फिर उसके बास ते 103, 103 मिनट में क्या होगा, प्लस होगा 6, क्योंकि ध्यान दीजिए, एक बार प्लस होगा, एक बार माइनस होगा क्योंकि यह 6 लीटर भर रहा है यह 5 लीटर माइनस कर रहा है तो फिर आप देखिए आप कम भी करेंगे तो इसलिए हम उसके करीब जाते हैं जो पहला भरा जाता है न यह चे तो छे कम करके 54 के करीब चले जाएगा इसलिए चौवन गया है ठीक है आगे देखिए फिर 103 में जाएंगे तो क्या होगा देखिएगा आप सभी स्टूडेंट फिर 103 में जाएंगे तो 6 होगा 56 क्या हो जाएगा 57 फिर 104 में जब आप जाएंगे तो क्या होगा माइनस 5 होगा तो 57 में से 552 देख रहे है धीरे धीरे ऐसे क्या हो रहे है आप आगे पीछे हो रहे है और 57 पैसे जाएंगे समझ रहें तो इसलिए हम क्या किये 54 किये और इधर गुने क्या किये 54 दोनों तरफ गुने किये तो चौवन लिटे भरने में लगा 108 मिनाट तो 109 अगला में क्या होगा थे भरेगा तो साथ टंकी फूल इसलिए 109 आया ठीक है समझ में आगया है अच्छी बात है सभी स्टूडेंट समझ गया है एकदम साई देखिए मन लगागी पड़िए खूब अच्छे समझे सारे कोश्चन समझ में आएंगे इस कोश्चन को अगली ग्लास में एक बार और हम समझा देंगे ठीक है चलिए आज टाइम हो गया है चलिए एक बार इसको आप लोग क्या करिएगा आपने आप से सभी स्टूडेंट प्राक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा जितने भी स्टूडेंट है सारे कोश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिएगा और अगली ग्लास में प्रैक्टिस करके आएंगे ठीक है प्रैक्टिस करक तब तक के लिए दोस्तो धन्यवाद नमस्कार दोस्तों मैं आजय सिंग आपको स्वागत करता हूं सब्सक्राइब करेंगे और आप सब्सक्राइब करेंगे अब लोगों की एक लास हो चुकिये और यहां पर आप लोगों की जो भी क्लास से चल रही है एकदम बेसिक से चल रही है जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर बाइच्टर चैप्टर चल रही है और हम उमीद करते हैं आप सभी प्रश्णों को बहुत ही अच्छे तरीके से सीख रहे होंगे और जो भी आपकी पीछे की क्लास चली है उसका आप सभी स्टूडेंटरी रिविजन जरूर किया होगा ठीक है जितने भी क्लास चली है उसका आप लोग रिविजन और प्रैक् करेंगे आप लोग समझने का सभी स्टूडेंट प्यास करेंगे ठीक है चली है तो आज इस कोश्टिन को फिर से एक बार और ले के आते हैं ले क्या हैं ताकि और आप लोग को अच्छे से क्लियर कर सके ठीक है चलिए, question देखिएगा आप सब student question number 9, question number 9 जो है दोस्तों ये most important है, पूछा गया question है, और ऐसे question हमेशा पूछे जाते है, फिशली class में भी इस question को हम कराये थे, ठीक है, तो question कह रहा है, एक नल किसी हौज को 10 मिनट में भरता है, जबकि दूसरा नल उसे 12 मिनट में खाली करता ह है, यदि खाली हौज में दोनों नलों को बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोला जाए, तो हौज कितने मिनट में भरेगा, ध्यान दीजिएगा, ये बारी-बारी से बात कर रहे है, और एक दोस्तों नल भरने का काम कर रहे है, एक खाली करने का काम कर रहे है, ठीक है तो इसको direct answer आप नहीं देंगे जैसे पीछे वाली class में आप लोग इसे पहले question था, question number 8 जिसमें हम लोग direct answer दे रहे थे उसमें क्या था, दोनों null बारी-बारी से तो चल रहे थे लेकिन दोनों null क्या थे, भरने वाले थे तो भरने वाले हैं, तो एक साथ आप उसको चला सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है बारी-बारी वाला है, एक दोस्तों क्या करें, 10 minute में ध्यान दीजेगा 10 minute में भरता है, और दूसरा 12 minute में क्या करता है, खाली करता है तो देखिएगा, हाँ, समझ में आ गया था, कोई बात नहीं, बहुत स्टूडिंट समझ गये थे, एक दो स्टूडिंट नहीं समझे थे, तो उनको समझा रहे हैं, अच्छे समझेंगे, देखिए, एक नल किसी होज को 10 मिनट में भरता है, पहला जो नल है दोस्तो, ये क्या क आ ले थे, तो 10 और 12 का साथ, ठीक है, सबसे आसान होता है, ऐसे प्रशनों को सॉल्व करने के लिए, ठीक है, देखिए, तो 10 चक के क्या होगा, साथ, यानि कि अगर 10 मिनट में ध्यान दीजेगा, 10 मिनट में भर रहा है, तो एक मिनट में कितना भरेगा, 6 लीटर, तभी क्य होगा, 6 दहां में साथ, देखिए, LCM जो आता है, 60, ये क्या है, इतने लीटर की टंकी है, ठीक है, हाँ, इतने लीटर की टंकी है, टंकी की धारिता, ठीक है, या इतने यूनिट मान सकते है, कुछ भी मान सकते है, ठीक है, अब देखिए, ये 12 क्या है, ये 12 मिनट में खाली कर रहा तो एक मिनट में कितना खाली करेगा 12 से भाग करेंगे 12-25 यानि ये छे लिटर प्लस करेगा और ये पांच लिटर माइनस करेगा ठीक है और यहाँ पे कहरा है यहाँ आप सब देखेंगे कहरा है यदि खाली होज में दोनों नलों को बारी बारी से एक-एक मिनट के लिए एक-एक मिनट के लिए मतलब पहले बार पहले नल को खोला गया फिर दूसरी बार दूसरे नल को खोला गया देखिए जब कभी भी लिखा ना हो कि पहले किसे खोला जा रहा है तो आप मानेंगे पहल है पहले को खोला जा रहे है बाद में दूसरे को तो यहां पर क्या है पहले पहले को को आप लोगों को करें कुछ ज्यादा करनी की जोरत नहीं है पहला मिनट्स होगा अगर पहला चले गा तो यह क्या करेगा प्लस 6 छे लीटर 9 भरेगा दूसरा बार दोस्तों ध्यान दिजिएगा दूसरा मिनट्स में जब दूसरा चलेगा धया दिजिए दूसरा अगला मिनट क्या होगा दूसरा चलेगा तो यह माइनस कर देगा पांच तो रिजल्ट क्या आएगा दोस्तो दो मिनट में दो मिनट का देखिए एक और एक दो मिनट का result, ध्यान दीजेगा, दो मिनट का result क्या आया, यहाँ पर आप सभी student देखेंगे, 6, plus 6 किया, दूसरे में minus 5, क्योंकि यह क्या करता है, खाली करने वाला है, तो minus करेगा, तो plus 6 minus 5, तो क्या होगा, plus 1, यानि कि 2 मिनट में क्या हुआ, दो मिनट में क्या हुआ, एक लीटर पानी गया, ठीक है, कितना, यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं, दो मिनट, ध्यान दीजेगा, आप सभी student, दो मिनट, दो मिनट में कितना पानी गया है, टंकी में, एक लीटर, हाँ, दो मिनट में कितना पानी गया है, एक लीटर आपी देखिएगा कुछ स्पूडिंट का अंसर आ रहे हैं अच्छी बात है यहाँ पर एक भरने का काम कर रहे हैं दूसरा खाली करने का काम कर रहा है तो आप लोग क्या करेंगे हम लोगों को भरना कितना है साथ तो आप सभी स्टूडिंट क्या करेंगे गुने ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडिंट गुने क्या करना है बहुत से स्टूडिंट क्या किये गुने साथ कर दिये मतलब साथ लीटर गुने साथ कर दिए 120 मिनट ऐसे कर दिए और दो घंट आंसर देने लगे यह गलत बात ऐसे नहीं करना है आप लोग देखिए सीखिए यहां भी क्या करें एक भरने का काम कर रहा है एक खाली करने का एक प्लस कर रहा है जब दोस्तों प्लस हो जाएगा फिर माइनस करें फिर करें यह सब करना आपको नहीं है आपको पहली बार क्या कर देना है प्लस कर देना है मतलब जब बहर गया जब बहर गया तो उसी टाइम पर उखजान है कि देखिए भाई साब तंकी तो फूल हो गई है अब आगे चलाने की जोरत नहीं है यह नहीं कि अगले मिनट क्या करेंगे आप फिर खाली कर देंगे फिर अगले बार भरेंगे ऐसा नहीं करने ठीक है तो देखिए क्या कर रहे है प्लस छे कर रह होंगे तो क्या होगा चोलोंजर्ट mercury भरेंगे तो चोलोंजर्ट इकसा अक्यसी टींट में और08 गेहां सब और यहां सु्ट क्लिए यहां तक आप से सुट्रेंट क्लिए है बहुत तक चे एक सो आठ मिनट में क्या गया चौवन लीटर अब देखिए फिर एक सो नौवा मिनट पे कौन आएगा पहला आएगा तो यह कितना भरेगा छे भरेगा फिर एक सो दसवा पे माइनस होगा ऐसे होगा लेकिन यहां दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट चौवन में छे भरेंगे तो क्या हो जाएगा चौवन में छे जुड़ जाएगा तो साथ लीटर घ्यां दीजिए टैंक हो गया फूल यानि एक सो नौविनेट में टैंक फूल अब आगे कुछ स्टूडेंट यह सोच रहोंगे चलिए एक सो दस पे देख लेते हैं एक सो दस पे एक सो दस पे क्या होगा माइनस होगा फाइव तो साथ में से क्या होगा माइनस हो जाएगा फाइव तो हो गया पच्छपन तो आपको खाली करने की जरूरत नहीं है आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है यह यहां पर कह रह माल लीजिए फिर 111 पे जाएंगे 111 मिनट पे जाएंगे तो क्या होगा प्लस होगा 6 क्योंकि एक बार प्लस है दूसरी बार माइनस 5 फिर प्लस है तो यहां पर 556 क्या हो जाएगा एक सथ हो जाएगा पानी बाहर आपको नहीं भेजना है समझ मिल आए गहीं की नई पानी को बाहर नहीं करना है ठीक है तो इसलिए क्या करेंगे छे कम ही करेंगे 54 तक उसके बाद 109 पे 6 गया साथ यानि की 109 मिनिट में क्या हो गया टंकी हो गया फुल ध्यान दीजिएगा 109 टंकी हो गया फुल आंसर आ आपका ठीक है आंसर होगा 109 मिनेट ठीक है आप लोगों का क्या होगा 109 मिन्स ध्यान दीजेगा आप सभी स्टूडेंट 2 a.s कि अब अब सभी स्टूडेंट देखेंगे सीखने का प्रयास करेंगे दो शेकेंड बता रहे हैं आप लोग ध्यान दिजिएगा सभी स्टूडेंट हाँ तो यहाँ पे इसको हम मिटा देते हैं 109 मिनट तो आप लोगों का आंसर होगा दो शेकेंड दो शेकेंड कुछ गड़त हो रहा है यह मिट काने में ठीक है तो आंसर आप लोगों का क्या होगा बताए आप सभी स्टूडेंट आंसर आप लोगों का क्या होगा 109 मिनट ठीक है हां हैं कर रहा है कोई नहीं 109 मिनट आंसर क्या होगा 109 मिनट एक पर बताए त आप देखिए इसमें क्या होगा हाँ इसमें क्या होगा ध्यान दीजियेगा आप 6 लीटर कम ही जाईए यानी 54 तक चले फिर ध्यान दीजियेगा 54 तक गए तो मतलब 108 मिनट हो गया क्योंकि यहां हो रहा था दो मिनट में 1 लीटर तो 108 मिनट में 54 लीटर फिर 109 पे पहला पाई पाई पाईगा तो क्या करेगा 6 लीटर भरेगा तो 60 लीटर फुल हो गया यहाँ पे आप सब स्टूडेंट देखेंगे टंकी क्या हो गया फुल हो गया तो 109 मिनट क्या हो जाएगा आप लोगों का आंसर यही आंसर होगा कि चले शल्ड मैं आ गया है बहुत शेख़ दम सही चले देखिए रिविजन करेंगे प्रैक्टिस करेंगे सीखें तो आप लोगों को सारी कोश्चिन समझ में आएंगे ऑगला question देखेंगे easy question है question number 10 देखिएगा question number 10 important है पूछा गया question है और ऐसे प्रेशन हमेशा पूछे जाते question है यदि तंकी का 3 बटा 5 भाग 1 मिनट में भर जाता है तो बचा हुआ भाग कितने समय में भर जाएगा क्या बोल रहा है तंकी का 3 बटा 5 भाग 1 मिनट में भर जाता है तो बचा हुआ भाग कितने समय में भर जाएगा 3 बटा 5 भाग का मतलब ध्यान दिजिएगा 3 बटा 5 भाग का मतलब 5 भाग में 3 भाग 5 भाग में 3 भाग कितने मिनट में भर रहा है एक मिनट में ठीक है यानि तीन भाग भारा है कितने मिनट में भारा है दोस्तों देखिए तीन भाग भारा पांच भाग एक मिनट एक मिनट ध्यान दीजिएगा एक मिनट तो एक मिनट को हम ऐसे भी लिख सकते हैं तीन भाग भारा साथ सेकेंड में साठ सेकेंड भी लिख सकते हैं हां तीन भाग भारा साठ सेकेंड में तो एक भाग भरेगा कितने में साठ बटा का तीन यानि कि 20 सेकेंड में इतना समझ रहें हां तो हम लोगों से पूछ रहा है बचा हुआ भाग बचा भाग क्या है ध्यान दीजिए बचा हुआ भाग बच बचा हुआ भाग, बचा हुआ भाग, क्या है, पांच भाग में से, तीन भाग भ़र गया है, यह धो भाग, अगर यह वह 20 क när भर रहा है तो, दो ह्युक इतने universities ने भठेगा, 40 सेकेंड में, 40 इसका अंसर होगा, 40 second कितना रहा है answer अब लोगों का 40 second एक दम easy है आसान है उमीद करते हैं आप सब स्टूडेंट समझ गए होंगे कि ऐसे कैसे प्रशनों को solve कर रहे हैं देखिए बस यही चीज़ समझना है 3 बटा 5 भाग का मतलब 5 भाग में 3 भाग 1 मिनट में भरा है यानि कि 3 भाग अगर 1 मिनट 3 भाग 1 मिनट का मतलब 60 second तो 1 भाग कितने में 20 second में तो 2 भाग 40 second में समझ रहे हैं आप सब स्टूडेंट तो 2 ही भाग बचा हुआ है तो कितना में भरेगा बताए आप सब स्टूडेंट 40 second चलिए next question के तरफ चलेंगे अगला question देखेंगे question number 11 question number 11 देखिएगा काफी important है अच्छे से आप सब स्टूडेंट देखेंगे question number 11 most important है अध्यान से देखेंगे question है pipe P और Q एक tank को क्रम सह 6 और 4 घंटे में भर सकते है pipe P को 7 बज़े खोला जाता है और P को sorry और P और Q को बारी बारी से एक घंटे के लिए खोला जाता है tank कितने बज़े भर जाएगा ध्यान दिजिए tank कितने बज़े भर जाएगा question यह बोल रहा है answer देखेंगे देखिए हम आप लोगों को समझा रहे time and work इस से पहले आप लोग पढ़े है तो आप लोगों के लिए यह सब question बहुत ही easy है आसान है देखिए pipe P और Q एक tank को क्रमसद 6 और 4 घंटे में pipe P कितने घंटे में 6 घंटे में और pipe Q दोस्तों कितने घंटे में 4 घंटे में 6 और 4 का LCM बढ़ा संक्या 6 देखेंगे LCM हो सकता है नई 4 से नहीं कड़ेगा 6 दुना के बारा 4 से कटेगा हाँ 6 से भी कटेगा तो LCM होगा 12 ध्यान दीजिएगा आप सब student यानि 12 लीटर की क्या है टैंक है यह 6 घंटे में भर रहा तो यह घंटे में कितना भरेगा बहुत अच्छे कुछ student आंसर भी दे रहे आंसर सही है देखिए तो 2 और 3 आया यहां तक आप लोग समझ गए अब कह रहे है pipe P को 7 बजे खोला जाता है क्या pipe P को 7 बजे खोला जाता है और P और Q को बारी बारी से 1 घंटे के लिए खोला जाता है 10 कितने बजे भर जाएगा देखिए एक घंटे में अगर P चलेगा तो 2 लीटर भरेगा फिर अगले घंटे दोस्तों क्यू चलेगा ध्यान दीजेगा एक घंटे पी चलेगा तो 2 लीटर भरेगा 2 घंटे में भरा कितना 5 लीटर हम लोगों को भरना कितना है 12 तो गुने 12 देखिएगा 12 तक जा सकता है पाँच के पाड़ा में नहीं जाएगा तो 2 घुना कर दीजे इधर भी 2 घुना करिए यानि कि 4 घंटे 4 घंटे में क्या होगा 10 लीटर चार घंटे में क्या होगा 10 लीटर फिर देखिएगा अगला घंटा कौन आएगा पी आएगा और अगला घंटा पी आएगा तो कितना भरेगा पी एक घंटे में क्या कर रहा है देखिएगा पी एक घंटे में क्या कर रहा है दो लीटर और क्यों एक घंटे में क्या कर रहा है 3 लीटर. समझ में आ ते चीज? हाँ. तो अब पांचवे घन्टा. पांचवे घन्टा ध्यान दिज согगा. पांच घन्टे. पांच घन्टे में दोस्तों कौन आएगा? पांचवे घन्टे. पांच घन्टे में आएगा P, और यह क्या करेगा? प्लस 2 करेगा, तो 10 प्लस 2, ध्यान दिजेगा, 10 प्लस 2 क्या हो जाएगा, 12 लीटर, 12 लीटर हो गया, कितने घंटे में हुआ है, दोस्तों, 5 घंटे में हुआ है, 12 लीटर, मतलब जो टैंक की छमता है 12 लीटर, टैंक की फूल हो गई, कितने घंटे में, 5 घंटे में, तो हम ल खोला जाता है ध्यान दिजिएगा साथ बजे खोला गया है और यह पांच घंटा चला है कितना पांच घंटा चला है तो कितने बजे भर जाएगा 12 बजे 12 बजे यही answer होगा 12 बजे कितने लोगों का answer आ रहे 12 बजे ठीक है यह होगा 12 बजे लिख देते हैं आप लोग ही जैसे लिख रहे हैं 12 बजे answer हो जाएगा कितने बजे भर जाएगा 12 बजे यानि 5 घंटे 7-5-12 बहुत देख छे एकदम सही जो हो जाना है तो आपके लिए क्या हो जाएगा या वहां तक पहुंच जाना है तो आप आपके लिए क्या हो जाएगा प्रशना असान हो जाएगा ठीक है तो इसलिए यह सब गुना किया जाता है नीचे ठीक है चलिए समझ में आ गया अच्छी बात है चले नेक्स कोशन के तरफ मन लगागे पढ़िए खुब अच्छे से पढ़िए डेली क्लास को आप लोग आप लोग इंस्टाग्राम से आप सबस्टूडेंट जरूर जुड़ जाए इंस्टाग्राम पर सर्च करके फॉलो कर लिए जुड़ जाए ठीक है हां समझ में आ गया चलिए आगे चलते हैं देखिए नेक्स कोश्चन देखेंगे अगला कोश्चन कोश्चन नमबारा पूछा गया कोश्चन है ध्यान से आप सब इस्टूडेंट देखेंगे कोश्चन नमर बारे है दो नल ए और बी करमसा बीस घंटे में एक टंकी को भर सकते हैं दोनों नलों को एक साथ खोलने के बाद नल एक को कितने घंटे बाद वन कर दिया जाए जिसे से कि टंकी 18 घं नल एक हो कितने घंटे बाद बंद कर दिया जाए जिससे 18 घंटे में की बात कर रहे है और बी को बंद करने की बात नहीं कर रहे है तो B यानि 18 गंटे तक चला, 18 गंटे में जितना बारा बारा, बाकी बारा कौन होगा A, अब देख लेंगे एक कितने देर तक चला, तो वही टाइम होगा कि दोनों एक साथ उतने देर तक चले, आंसर दे सकते हैं, easy है, चले, देखिए, यहाँ पे क्या है, A है, कितने गंटे में, 20 गंटे में, और कौन है, B है, यह कितने गंटे में, 30 गंटे में, 20-30 का LCM क्या होगा, 60 होगा, अब आप लोग तेज हो गए होंगे, LCM निकाल रहे होंगे, 30 देखिएगा, 30 से कम 30, 30 नहीं होगा, क्योंकि 20 देखिएगा, 30 दुना के साथ, 20-30 कट रहा है, यानि कि सब दी गई संख्याओं से भी भाजित हो, ठीक है, यही होता है न, तो देखिए, 20-30, 3 लीटर प्रतिघंटा, 30 दुना के साथ, 2 लीटर प्रतिघंटा, तब यह कि, 3 लीटर प्रतिघंटा, 20-30, यानि कि 20 गंटे में, फुल, 2 लीटर प्रतिघंटा, 30 गंटे में, फुल, समझ भी दोस्तों धहन दिजीएगा भी एक घंटे मेँ मेँ दो लीटर चल रहा है तो अठारा घंटे में उकरा टो अब क्या करेंगे देहान देए आप सब स्टूडेंट देखेंगे यहाँ पर साथ में से 36 गटाएंगे 24 यानि कि 24 लीटर 24 लीटर पानी यह भरा है कौन भरा है 24 लीटर यह तो 24 लीटर भरने के लिए आप सभी स्टूडेंट देखेंगे यह घंटे में कितना भर रहा है एक घंटे में 3 लीटर तो 3 से भाग करेंगे तो 8 गंटे अंसर होगा 8 गंटे देखिए क्या होगा यहाँ आप देखिए A को कितने गंटे बाद बंद कर देना चाहिए जाए जिसे टंकी 18 गंटे में भर जाए तो 8 गंटे बाद 8 गंटे बाद ध्यान दीजिएगा आप सब student A को बंद करने के लिए बाद फुरिए तो 8 गंटे बाद यह आंसर होगा आप लोगों का देखिए अगर A और B दोनों मिलके 8 गंटे तक चले देखिएगा यहाँ पर कुछ student यह भी confusion में आप लोगों का रहा होगा आप लोग यहाँ पर भी confusion हो रहें कि सर यहाँ पर दिया है दोनों नलों को एक साथ खोलने के बाद तो दोनों नलों को आप एक साथ खोलेंगे तो A दोस्तों 1 गंटे में 3 और B दोस्तों 2 तो 3 दो 5 ध्यान दीजिएगा मिलेंगे तो क्या होगा 5 और 8 गंटे तक 7 चले तो 40 भर दिये अब हम क्या कर दिये एकोबंद कर दिये बचा हम लोगों के पस क्या B कितना देर चलेगा ध्याम दीजिएगा आप सभी घंटे तक तभी समझ में आप लोग का आईगा दो से चलेगा दो दह में 20 यानि कि क्या हुआ यहान पर आप सभी घंटे तक और ये 8 गंटे तक चला, ये भी आप सो सकते हैं, समझ सकते हैं, तो आपके लिए आसान क्या होगा, आपके लिए आसान ये होगा, कि B को पूरा चला दीजिए, और देख लिए एक इतने घंटे तक चला, ये बस 8 गंटे तक चला है, 8 गंटे बाद क्या हुआ है, बंद कर दि ज़ए बी चला है तो लीटर प्रती घंता भर रहा है सेस बचा कितना ध्यान दीजेगा सेस बचा कितना यह सेस निकाले साथ में से 36 गटा है 24 तो यह भरा है 24 लीटर तो 3 वट 24, 8 घंटे तक चला है 24 लीटर बरा है बाकी का कारिकरम जो है भी किया है, बाकी की कारिकरम कौन है, भी किया है, समझ में आ गया, 8 घंट आ गया, एकदम सही है, simple है, आसान है, कर सकते हैं, चलिए next question के तरफ चले, अगला question देखें, उमीद करते हैं आप सब्स्टूटिंट समझ गये हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से समझें चलिए नेक्स देखिएगा अगला कोश्चन भी काफी इंपॉर्डेंट है इस कोश्चन को देखेंगे कोश्चन नंबर 13 कोश्चन नंबर 13 देखिएगा कोश्चन नंबर 13 को खोल दिया गया तद नुशार नली वी को भी 11 बजे प्राता खोल दिया जाए तो टंकी किस समय तक पूरी भर जाएगी सिंपल कोश्चन है आशान कोश्चन है आप लोग कर सकते हैं देखिए समझ में पिछला आ गया है तो इस कोश्चन को देखें देखिए टंकी ए को इनली ए द्वारा दो घंटों में भ़रा जा सकता है ए द्वारा दो घंटों में और वी द्वारा दोस्तों किस समगी दो और छे तो 6 एकम 6, 2Ti6, कट रहा है, यानि 6 लीटर की टंकी है, ठीक है, 6 लीटर, अगर इससे 2 घंटे में भारा जा रहा है, तो 6 को 2 से भाग करिए, 2Ti6, यानि 3 लीटर प्रति घंटा भरेगा, तभी 2 घंटे में क्या होगा, 6 लीटर टंकी फूल, ठीक है, हाँ, समझ में आ गया, यहां तक समझ में आ गया, हाँ, अब देखिए, फिर 6 से 6 को भाग करेंगे, तो क्या होगा, एक, यानि जो भी है, एक लीटर प्रति घंटा भरता, तभी 6 घंटे में भरेगा, यहां तक क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया, चलिए, हाँ, कुछ स्टूडेंट पूच रहे है, सर आनन्द कहा है, आनन्द घर पे है, ठीक है, चलिए, हाँ, अब लोगों की अभी क्लास जो चल रही है, मुखरजी नगर दिली से चल रही है, ठीक है, चलिए, मिलाएंगे आनन्द से अब लो चला है तो कितना भरआ वर दिया थीक है तीन लिटर भर दिया उसके वास्ते कहा रहा है यदी ध्यान दीजे यदि नली वी को 11 बजे खोल दिया जाए तो ए प्लस भी ध्यान दीजेगा आप सब दोनों चलेंगे द्यान दीजेगा और हम लोगों को भरना कितना है छे में से ध्यान दीजेगा शेस ध्यान दीजेए आप सभी यहाँ पर लिख रहे हैं सेस्ट की बात कर रहा है यानि कि 6 में से 3 घटाएंगे 3 ही बचा कितना बचा 3 लीटर ही बचा और जब दोनों एक साथ होंगे तो 4 लीटर भर रहे हैं तो क्या होगा 3 बटा का 4 3 बटा का 4 का मतलब क्या 3 बटा 4 घंटे आगे जब चलेंगे 11 से 11 से जब चलेंगे तो क्या होगा 3 बटा का 4 घंटा लगेगा 3 बटा 4 घंटे को आप मिनट में बदल सकते हैं 3 बटा 4 घंटे को मिनट में बदलने के लिए ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट 60 से गुना करेंगे ध्यान दीजिएगा घंटा को मिनट में बदलने के लिए 60 से गुना करते हैं 6 दूना क한다 200 120 समझ रहे तो इसी प्रेकार से कुना जब करेंगे यह पंद्र तेया 45 क्या हो जाएगा मिनट ओ जाएगा 25 मिन ध्यान दीजीएगा आप सब isto तो एक घंटा 45 मिनट यह लगा ठीक है हाँ 45 मिनट ही लग रहा है सिर्फ इदर आगे जब जा रहे हैं तो 45 मिनट लग रहा है तो एक घंटा 45 मिनट क्या अंसर आएगा आप लोग को बताए तो आप लोग को क्या आ रहा है देखिए ग्यारह से दस से ग्यारह तक एक घंटा कितना गया तीन लीटर ठीक है अब हम लोगों को भरना कितना है अब देखिए हम लोगों को भरना कितना है हम लोगों को भरना है तीनी लीटर और यहां से जो दोनों जुड़ जा रहे हैं यहां से ए प्लस बी हो जा रहे हैं यहां से क्या हो जा रहे हैं ए प्लस बी दोनों स्टार्ट हो जा रहे हैं मतलब 3 3 प्लस 1 3 प्लस 1 is equal to 4 यानि 4 लीटर प्रती घंटा हम लोगों को भरना है तीनी तो तीन बटा का चार तीन बटा का चार घंटा ठीक है तीन बटा का चार घंटा का मतलब क्या हो जाएगा द्यान दीजिएगा तो इसको मिनट में बदलेंगे तो गुने साड करेंगे 45 मिनट ए आंसर क्या आएगा अब सभी स्ट्टें ठीक है जगी यहां घंटा 45 मिनट यहां पर देखिये कुछ स्ट्ुडेंट इसके लिए 11 बज़े से चला है 10 बज़े से चला है एग साथ 45 मिनीट में फूल होगी तो आंसर आप इसको ऐसे भी दे सकते हैं झाय immersed 45 मिनिट मतलब 1145 यह भी आंसर आ रहे सकता है ठीक है ऑप्शन के एकॉर्डिंग एगंटा 45 मिनिट दे रहे क्या दे रहे तो टंकी किस समय तक भर जाएगी 1145 एगंटा 45 मिनिट भी आंसर सही है और 1145 अगर आप बोल रहे तो भी सही है ठीक है 1145 बहुत एक्षे उमीद करते हैं सभी स्टूडिंट समझ गए होंगे ऐसे प्रश्णों को कैसे सॉल्व किया जाता है समझ में आगया है कि ने एक बार बता है सिंपल है आसान है कुछ करने है कि इसमें ज़्यादा जोर्वत नहीं है औरल है आप कर सकते हैं बिना उठाए भी कर सकते हैं ठीक है बस आपको समझाने के लिए लिए ताकि आप सब्सक्राइब अच्छे से समझ सके चले नेक्स कोश्चन के तरफ चले बताए आप लोग आगे देखेंगे अगला कोश् नमबर 14 की बात करें तो यह most important है अच्छे से देखेंगे द्यान से देखेंगे दो नल ए तथा भी एक टंकी को करम सह 20 तथा 24 घंटे में भर सकते हैं यदि दोनों नलों को सुबा 5 बजे खोला जाए तो साम ठीक 5 बजे टंकी को पूरा पूरा भरने के लिए एक को कब करें देखें संजने का आप लोग प्रयास करेंगे कहरें ए और भी एक टंकी को कृम सह 20 तथा 24 घंट में भर सकते हैं यह और भी क्रम सह 20 तथा 24 घंटो में भर सकते हैं सुवरींट एक सोबीस तो भी सखके 120 और चॉवने यानcomb है यहां तक तो समझ में आ गया यहां तक तो आ गया आप कुछ दिक्कत नहीं है आप देखिए जब इतना समझ में आ गया है तो आपके लिए बहुत आसान हो गया ठीकт है आगे कह रहा है ध्यान दीजिए आप सभी student कह रहा है यदि दोनों नलों को सुबह 5 बजे खोल दिया जाए कितने बजे सुबह में 5 बजे तो साम ठीक 5 बजे टंकी पूरा भरने के लिए A को कब बंद कर देना चाहिए यानि कि B को बंद करने की बात नहीं किया है बी दोस्तों सुबह 5 बजे से लेके साम 5 बजे तक चल रहा है ठीक है यानि कि ध्यान दीजिए आप सभी student 5 a.m. से 5 p.m. तक कितना घंटा होगा यहां से यहां तक 12 घंटा 12 घंटा होगा यहां तक तो आप लोग समझ रहे होंगे अगर 12 घंटा तक भी चला हो ध्यान दीजिए बी दोस्तों क्या है एक घंटे में 5 लीटर भर रहा है कितना 5 लीटर एक घंटे में 5 तो 12 घंटे में क्या होगा साथ लीटर वी ने सुबब पाच बज़े से लेके साम पांच बज़े तक कितने लीटर पानी टैंक में 50 लीटर अब सेस जो बचा है और कौन भरा होगा यह भरा होगा और उसके बाद उसे बंद किया गया होगा यहीं तो है अब देखिए एक यह की बात कह रहा है एक ही त तो कितना हुआ, 7 लीटर, ये कौन भरेगा, ये भरेगा, तो ये ध्यान दीजिएगा आप सभी student, साथ लीटर भरना है एको, और ए दोस्तों प्रती घंटे 6 लीटर भर रहा है, तो क्या होगा, 6 दहा में साथ, यानि कि 10 घंटे बाद, 10 घंटे बाद किसको बंद कर देंगे, एको, 10 घंटे बाद एको बंद करेंगे, आंसर आजाएगा, याँ आप ऐसे भी कर सकते हैं 10 गंटे तक दोनों 7 चले फिर A को बंद कर दिये B तो चलाईए अगर 10 गंटे तक 7 चले है तो यहाँ पर देखेंगे 6, 5, 11 6, 5, 11 11 गुने 10 करेंगे तो 110 लीटर टैंक फुल हो गई बचा कितना है दोस्तों बचा कितना है 10 लीटर और B दोस्तों ध्यान दीजिएगा B तो चली रहा है और B यहाँ पर आप सब स्टूडिंट देखेंगे B एक घंटे में 5 लीटर भर रहे तो 5 से भाग करेंगे 5 दूनक दू यानि 2 घंटे तक अकेले चला यानि 12 बज़े तक 12 घंटे तक चला ठीक है ऐसे भी समझ सकते हैं तो यहाँ तक आप लोग उमीद करते हैं समझ गयोंगे तो बस आपको इतना ही समझना है ठीक है अब देखिए इसको आंसर आप लोग क्या देंगे हम आप लोग को बता रहें देखिए क्या रहा है नल एक को कब बंद कर देना चाहिए दस घंटे बाद या आप कर सकते हैं सुबह के 5 एम में ध्यान दीजिएगा सुबह के देखिए ध्यान दीजिए सुबह 5 बजे में 10 घंटा जोडेंगे ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडें पाँच बजे में ध्यान दीजिएगा पाँच बजे में आप क्या करेंगे 10 घंटा जोडेंगे तो क्या हो जाएगा 10, 5, 15 quem बजे यनि कि साम 3 P.M ये भी आपका आंसर हो जाएगा 3 P.M या आंसर आप दे सकते हैं और 3 P.M हाँ साम 3 बजहे, आप ये भी answer दे सकते हैं, दोनों में कोई भी answer दे सकते हैं, 10 गंटे बाद या 3 पियम पे, ठीक है, साम 3 बजहे, ये भी answer दे सकते हैं, अप्सन के according, ठीक है, चलिए, 10 आवर्श या 3 पियम, very good, बहुत अच्छे, उमीद करते हैं, आप सभी student discussion को समझ गया होंग और इस टाइब के कोश्चन आपकी एक्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे एक बार बताए तो समझ में आया की नहीं टेली ग्राम को अभी तक जोई नहीं है तो टेली ग्राम को क्या करिए जोई करेंगे और यूटूब पे जो आपकी क्लास चल रही है उस क्लास को आप लोग जरूर जोई करिए ठीक है उस पर क्या होता है अलग अलग टाइप के कोश्चन कराते हैं वह सब भी आपके एक्जा भाई बेहन दोस जो भी है उन्हें भी बताईए ओभी क्लास को जुजाइन करें ठीक है और आप सभी स्टूडेंट ससी मेकर आप को फाइफ स्टार की रेटिंग जरूर दीजिए प्लेट बेज आईए फाइफ स्टार की रेटिंग और वहत्री इंद्री आप लोग दारू चाप्टर है वह आपका फिनिस हो जाता है ठीक है जितने भी इंपोर्डेंट कोशन है जो आपके एक्जाम में बन सकते हैं आप लोग आप कर सकते हैं किसी भी कोश्चन में आपको कोई डाउट नहीं रहेगा आप लोग क्या अगर यह प्राक्टिस इन सभी प्रशनों का जर करेंगे जरूरी नहीं है कि आप वीडियो देखे आप पीडियाफ को क्या करिए डाउलोड करिए देखिए जैसे हम एक दिन में दस कोईशन बारा कोईशन बंदरा जो भी कोश्चन कराते हैं आप उन प्रशनों को पीडियाफ डाउनलोड करिए कॉपी लीजिया रफ करके एक दिन में आप कई-कई-कई-कलास को आप समप्ट कर सकते हैं ठीक है बहुत अक्से तो मन लगा कि पढ़िए कूब अच्छे से पढ़िए जो भी क्लास जल रही है उसका आप लोग रिविजन करिए प्रैक्टिस करिए कोशिस करिए कि ज्यादा से ज्यादा क्लास की एक दिन में रिविजन करें यह जरूरी नहीं कि एक दिन में क्लास का रिविजन करना है या प्रैक्टिस करना है जरूरी नहीं है आप एक दिन में सोचिए प्रसेंटेज उठाए तो प्रसेंटेज को करिए हां प्रसेंटेज हो सकता है बड़े चैप्टर है तो दो दिन मे करिए लेकिन कोशिव करिए एक दिन में 2-3 क्लास को आप पीछे से बीजन करें ऐसे आप करें तो आप लोगों को बहुत अच्छे लगे तो यहाँ पर क्या होता है आप लोगों का time and work तो आप पढ़ी लिये हैं, pipe and systems हमाप्त होता है, आगे हम हम अगली क्लास में नया chapter स्टार्ट करेंगे, तो आप सबस्टूडेंट अगली क्लास में, सबस्टूडेंट बहुत अच्छे से जुड़ेंगे, ठीक है, ठीक है तो आज के लिए दोस्तो इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तो धन्यवाद तो तेरी किस बात की, आज ही जोइन करें SSC GD 4G बैंच, मात्र दोसो पचास रूपिये में और करें अपने सलेक्शन को पक्का ओफर सीमित समय के लिए उपलब्द अधिक जानपारी के लिए आप SSC Maker App डाउनलोड करें और दिये गई नमबर पर कॉल करें